भारत के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है वो। तो वहाँ पे मैंने इस NAINITAL का बैक स्टोरी पढ़ा, वह बहुत ही सुंदर पुल है ये। ये इस रास्ते से हम लोग नहीं आए थे। सो, अभी जस्ट हम लोग ब्रेकफास्ट के लिए रुके थे। सो, आप देख सकते हो अभी मेरी बैग कैसे भरी हुई है, एकदम full on loaded, overload overload हो चुकी है एक्चुअली बैग मेरी। सलाम, नमस्कार, सत श्री अकाल, की हालचाल मेरे प्यारे दोस्तों। मेरा नाम है दीपेश और आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Bikeroids में। सो, आज हमारी return journey स्टार्ट हो रही है और हम दो लोग ही एक्चुअली साथ हैं और जो तीसरा राइडर है हम था हमारे साथ अभी, वो एक्चुअली जा रहा है pune, तो वो अगले डायरेक्शन में आ, अलग डायरेक्शन से जा रहा है वो, तो उसको क्योंकि जल्दी पहुंचना है तो वो हमारे साथ एक जयपुर में हॉल्ट नहीं लेगा। तो अभी सिचुएशन ये है कि हम दोनों ही है और हम दोनों जयपुर, एक्चुअली जयपुर का पहले ही बुकिंग कर दिया था होटल का, तो इसके लिए हम लोग जयपुर जा रहे हैं। तो जयपुर के बाद में हम लोग जाएंगे इंदौर, इंदौर से pune और pune से घर पे। ऐसे रूट था हमारा तीनों का। लेकिन उसमें एक राइडर जो अभी था वो हमारे साथ कैंसिल आउट हो गया और अभी हम दो ही है, मैं और मुन्ना Biker. सो अभी तो मेरा एक्चुअली मूड नहीं था ये ब्लॉग बनाने का आज का, लेकिन मैं <laughs> कल एक चीज़ आपको बताना भूल गया, जबकि मैं कल नैना देवी टेम्पल गया था NAINITAL का, जो कि फेमस है इक्यावन शक्तिपीठों मीटर इक्यावन इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है वो। तो भारत के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है वो। तो वहाँ पे मैंने इस NAINITAL का बैक स्टोरी पढ़ा, वहाँ पे बोर्ड पे लिखा हुआ था। तो ये NAINITAL का बैक स्टोरी ये था कि जब सती माँ का देहांत हो गया था तो उनकी बाई जब उनकी डेड बॉडी लेके जा रही थी लेके जा रहे थे, तब उनकी बाई आँख निकल कर गिर गई और जहाँ पे गिर गई उस जगह का नाम NAINITAL हो गया ऐसे। और उसकी फिर रक्षा की थी माँ नैना देवी ने। ऐसे उसका बैक स्टोरी है NAINITAL का, क्यों क्यों कैसे नाम पड़ा और कैसे ये सब है। सो, अभी मैंने ग्लव्स नहीं पहने, अभी आगे जाके थोड़े पहनूंगा। अभी फ़िलहाल मुझे इतना ये नहीं लग रहा है, थोड़ी ठंड तो है यहाँ पे वैसे अभी भी, हाँ, लेकिन मैनेजेबल है, चल जाएगा। तो अभी हम लोग थोड़ा नाश्ता करते टाइम रुकेंगे, देखेंगे। अभी थोड़ा लेट हो गया, निकलते निकलते आठ बज गए।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी वह बहुत ही सुंदर पुल है ये। ये इस रास्ते से हम लोग नहीं आए थे वैसे तो आते वक्त। सो यहाँ से पुल से, एक मिनट मुझे उतरने दो। <clears throat> पुल से बहुत ही सुंदर नज़ारा है पुल से। और दूसरी तरफ ये देखो, यहाँ से वाटरफॉल है। एक्चुअली पानी आ रहा है ऊपर से पहाड़ों का। बहुत ही सुंदर। ऐसे कुछ बहुत सुंदर नज़ारे दिखेंगे तो ही मैं व्लॉग्स बनाते रहूँगा। सो, अभी जस्ट हम लोग ब्रेकफास्ट के लिए रुके थे। सो, आप देख सकते हो अभी मेरी बैग कैसे भरी हुई है, एकदम full on loaded, overload overload हो चुकी है एक्चुअली बैग मेरी। इतना नहीं भरना चाहिए था, हद से ज़्यादा भर दिया है मैंने, लेकिन मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था तो मैंने भर दिया है। और अभी हम चल रहे हैं आगे। हाँ मुंबई, ये M H zero seven near by Goa से है। ये मेरा मुंबई का है, मेरा मैं भी उधर ही रहता हूँ, लेकिन मेरा रजिस्ट्रेशन मुंबई का है। सो, अभी हम UTTARAKHAND से यूपी में एंटर कर चुके हैं। हम devbhoomi UTTARAKHAND तो हमने छोड़ दी, छोड़ने का मन तो नहीं कर रहा था। तीन दिन बहुत बड़े मज़े आए, लेकिन क्या करें, हमें भी अपने काम पे ज, जाना ही होगा वापस। सो, अभी यूपी एंटर किए, यूपी में हम लोग शायद खाना वाना खाने के लिए नहीं रुकेंगे, क्योंकि यार हमें थोड़ा यहाँ पे हाइजीन का फ़िक्र है, तो मोस्टली हम लोग खाना नहीं खाएंगे, क्योंकि हम लोगों ने ब्रेकफास्ट थोड़ा तगड़ा किया था अभी पीछे ही। सो, हम लोग वही सोच रहे हैं कि डायरेक्ट हम लोग जयपुर ही चले जाए। बरेली में थोड़ा हॉल्ट लेंगे, देखेंगे, और और तो कुछ नहीं, और फिर सीधा सीधे जाएंगे। सिर्फ हम लोग को फाइव साढ़े पाँच सौ किलोमीटर जाना है, और अभी तक हम लोगों ने सौ किलोमीटर भी नहीं किया है सुबह आठ बजे से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, अभी हम लोग यूपी बॉर्डर क्रॉस करके राजस्थान में एंटर हो चुके हैं।
और ये राजस्थान में पहला टोल जो कि ऑब्वियसली बाइक को नहीं पे करना है। हम यहाँ से आगे बढ़ेंगे और मैं और छोटी मोटी अपडेट्स देते रहूँगा राइड के दौरान। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं कुछ ज़्यादा दिखाऊंगा नहीं रोड, क्योंकि यहाँ पे बहुत एम्प्टी रोड ही है सारे। हाँ। सो अभी हम जयपुर एक्सप्रेस जयपुर आगरा एक्सप्रेस वे पे है। जब हम लोग NAINITAL से निकले थे तब हमें ऐसा लगा था कि हम हमारे नसीब में आज एक्सप्रेस वे ही नहीं है, लेकिन जैसे ही हम लोग राजस्थान एंटर किए तो ये एक्सप्रेस वे मिला, जयपुर आगरा एक्सप्रेस वे, और बहुत सुकून मिला। अभी हम around one one twenty kilometre दूर है हमारे डेस्टिनेशन से जयपुर में। तो वहाँ पे कुछ एक्सप्लोर तो नहीं करने वाले हैं। वैसे भी अभी शाम के सात बज गए हैं, पहुँचते पहुँचते शायद हम लोग को नौ बज जाएंगे। चेक इन करते वक्त दस हो जाएंगे I guess, पता नहीं कितना टाइम होगा। तो चलो जो भी है अभी देखा जाएगा।
मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा। आप सभी को मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं।